जब कभी भी आपके घर पे ज़्यादा कुछ सामान अवेलेबल ना हो तो आज हम बनाएंगे एक कप kache chawal से बनने वाला बहुत ही टेस्टी सा मज़ेदार सा nashta जो सॉफ्ट है, फ्लफी है। आप इसे ब्रेकफास्ट में तो ठीक है, साथ ही साथ आप इसे डिनर में भी बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप kache chawal लिए हैं जिसे एक घंटे पहले भिगो दिया था। ये अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। आप कोई भी चावल यहाँ पे ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे चावल की जो टुकड़ी होती है वह यूज़ की है। इसे ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं एक चौथाई कप खट्टा दही। तो आप इस रेसिपी के लिए इसमें खट्टा दही ही यूज़ करें और एक इसका अच्छा सा फाइन सा पेस्ट बना के रेडी कर लेते हैं। पेस्ट यहाँ पे रेडी है। अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। थोड़ा सा हम यहाँ पे पानी ऐड कर देते हैं और अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे। अब इस बैटर के लिए हम अच्छा सा एक तड़का बना के हम यहाँ पे रेडी करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे इस टाइप से एक छोटा सा पेन लिया है, एक बड़ा चम्मच ऑयल, आधा चम्मच सरसों के दाने मीन्स राई, आधा चम्मच जीरा, हल्का सा तड़कने देते हैं। अब हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं बारीक कटी हुई एक हरी मिर्च, बारीक कटे हुए मैंने यहाँ पे कुछ कड़ी पत्ते लिए हैं, बारीक कटा हुआ हरा धनिया। गैस की फ्लेम बंद कर देंगे, मिक्स कर लेंगे। तड़का यहाँ पे रेडी हो चुका है। अब इसे हम जो बैटर हमने बनाया था उसमें ऐड कर देंगे। थोड़ा सा तड़का मैंने लास्ट के लिए यहाँ पे बचा के रखा है। हल्का सा नमक डाल देते हैं स्वाद अनुसार, मिक्स कर लेंगे। और बैटर यहाँ पे रेडी है। आप बैटर की कंसिस्टेंसी भी यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे स्टीमर रेडी करके रखा था और यहाँ पे इसमें रिंग सेट कर दी, ऊपर से एक प्लेट, प्लेट में हम ऑयल अप्लाई कर लेते हैं। और जो बैटर हमने बनाया था उस बैटर में हम आधा चम्मच यहाँ पे इनो ऐड कर रहे हैं। तो अब जिस समय nashta को बनाना है उसी समय यहाँ पे इनो, सोडा जो भी आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं ऐड कर लीजिए। थोड़ा सा पानी और अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद में अब हम इस बैटर को यहाँ पे इस प्लेट में डाल देते हैं और इसे 15 मिनट्स के लिए हम हाई फ्लेम पे कुक होने देंगे। 15 मिनट्स हो चुके हैं, ये अच्छी तरीके से कुक हो चुका है। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद में हमने जो तड़का यहाँ पे बचा के रखा था वह तड़का हम इस पे अच्छी तरीके से स्प्रेड कर लेंगे बिल्कुल इवनली, जिससे लुक वाइज भी अच्छा लगेगा और खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी। एजेस रिमूव कर लेते हैं और किसी भी शेप में आप इसे कट करके रेडी कर सकते हैं। तो ये हमारा इंस्टेंट सा अच्छा सा सॉफ्ट सा फ्लफी सा nashta बनके रेडी हो चुका है। तो आप ज़रूर से ट्राई करें। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं की है तो सब्सक्राइब कर दे बेल बटन की घंटी के साथ।